साल 2024 का सबसे बड़ा टूर्नामेंट शुरू हो चुका है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ फ्री फायर वर्ल्ड सीरीज की, जहाँ पे इसका वीक वन KNOCKOUT STAGE खत्म हो चुका है, तीन दिन ओवर हो चुके हैं, अभी भी सेकंड वीक बचा हुआ है KNOCKOUT STAGE का, जहाँ पे रिमेनिंग थ्री डेज के अंदर क्या होगा ये आने वाला समय बताएगा। होपफुली आप लोग ये वीडियो हमारे वीक वन के अंदर अंदर ही देख लेंगे, क्योंकि उसके बाद तो हमें भी नहीं पता है कि क्या होने वाला है। पर अभी तक भाई यहाँ पे BRU जैसी टीम्स, ट्विस्टेड माइंड जैसी टीम, फैल्कन जैसी टीम्स या फिर ट्रिपल ए जैसी टीम्स, या फिर मैं कहूँ पूरा पूरा थाईलैंड रीजन एक अलग ही लेवल पर डोमिनेट कर रहा है टॉप लीडर बोर्ड को। उसका पीछा कर रही है हमारी वियतनामीज टीम्स और उसके पीछे चल रही है हमारी थोड़ा सा ब्राजीलियन टीम्स और लेटम टीम्स को भी कम बैक करना पड़ेगा। पर देखिए, मैं शॉर्ट समरी दे रहा हूं, पर इस वीडियो में हम लोग काफी कुछ ब्रेक डाउन करने वाले हैं और डे वाइज भी जाकर के रिजल्ट्स के बारे में थोड़ा डिस्कशन करेंगे, क्योंकि अगर मैं आपको बताऊं तो भैया इससे ज्यादा खतरनाक डोमिनेशन मैंने नहीं देखा था। हम सभी को लग रहा था कि हो सकता है कि ब्राजील में होने वाले इस वर्ल्ड सीरीज को कॉरिंथियंस टीम्स या फिर फ्लुक्सो जैसी टीम्स थोड़ा डोमिनेट करें, पर नहीं नहीं नहीं, कंपटीशन क्लोज में नहीं आ रहा है और थाईलैंड की टीम्स तो भैया अलग ही लेवल पे इसको लेके जा चुकी हैं। चलिए रुक करते हैं स्क्रीन की तरफ और बात करते हैं इसके बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, हमारी ओवरऑल स्टैंडिंग है आफ्टर थ्री डेज, अभी भी थ्री डेज का कंपटीशन बचा हुआ है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया। टॉप ट्वेल्व के अंदर आपको नजर आ रहा होगा कि कॉरिंथियंस है। अगर हम बात करेंगे तो इवोस डिवाइन, सिक्स कर्मा, C L G, Rita and अगर हम बात करेंगे वास्क जैसी टीम्स हमें नजर नहीं आ रही हैं। एंड टीम वास्क का तो बहुत ज्यादा फंबल अप है। मैं ये कहूंगा कि इन आने वाले वीक्स के अंदर इनको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, अदरवाइज सपने दूर हैं भाई, अभी भी बहुत दूर है मंजिल। क्योंकि अगर आप नोटिस करोगे तो टॉप ट्वेल्व के अंदर आने के लिए कम से कम आपको हंड्रेड का आंकड़ा बनाना पड़ेगा और अभी भी वो उनके हाफ पे बने हुए हैं। पर मैं डिवाइन के बारे में बात करूंगा तो कुछ वीक्स पहले मैंने किसी वीडियो के अंदर कहा था कि Divine need to work on their strategy, team work कमजोर हो चुका है बहुत ज़्यादा। और वो मैंने बहुत ज़्यादा ओपनली कहा था कि इनके जो कॉन्टिन्यूसली रोस्टर चेंजेस हो रहे हैं इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। हर कुछ टाइम बाद रोस्टर चेंज होता है, कुछ नए प्लेयर्स आते हैं, कुछ प्लेयर पुराने प्लेयर्स आते हैं, जिससे कॉम्बिनेशन नहीं बन पाते हैं, टीम वर्क सिनर्जी नहीं बिल्डअप हो पाती है। ये साफ हमें नजर आया डिवाइन की तरफ से। बहुत दूर होने वाले हैं टॉप ट्वेल्व में अगर क्वालिफाई करके तो ये एक मिरेकल होगा, पर वीक टू बहुत सारी स्ट्रेटजीज हमारे सामने लेके आएगा। पर अगर वहीं बात करें टॉप ऑफ द चार्ट के बारे में तो BRU जैसी टीम, वैग जैसी टीम, मैंने बोला ना वियतनाम रीजन, और मैंने पिछली कुछ वीडियोस में कहा था हो सकता आने वाले टाइम पे इंडोनेशिया रीजन से थोड़ा सा और ज़्यादा आउटशाइन करे हमारा वियतनामीज रीजन। और आप नोटिस करोगे वैग जैसी टीम्स हो या फिर हमारी हुआ जैसी टीम्स हो या फिर और भी फर्दर टीम्स हैं जो हमारे वहां से निकल के आती हैं, I think so team heavy भी वियतनाम से है, बहुत सारी टीम्स हैं जो डोमिनेट करेंगे आने वाले टाइम पर। और इंडोनेशियन रीजन्स को थोड़ा सा इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि कॉम्पिटिशन बहुत आगे जा रहा है। एस सी एस सी में कॉम्पिटिट कॉम्पीट करते करते वियतनाम ने अपने आप को बहुत ज़्यादा सुधार लिया है। इनके इंटरव्यूज अगर आप नोटिस करोगे, वैग ने मल्टीपल टाइम्स ये बात बोली, हमको बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट किया जाता है, हम मजाक के लिए नहीं आए हैं और यहाँ पे मजे करने के लिए नहीं आए। पर BRU की बात करते हैं तो भाई यहाँ पे डे वन, चलो डे वाइज चलते हैं स्टेट्स की तरफ। तो हमारा वन ट्वेंटी पॉइंट्स बनाए BRU ने, कमाल का गेम पुट करा। मतलब अगर हम बात करेंगे शुरुआत में कुछ गलतियां करी पर लेटर ऑन गेम को संभाला। अगर राउंड वन की तरफ ध्यान दे तो हुआ ने कमाल का बूया मारा था, पर दूसरी तरफ अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे जो प्ले हुआ उसके बाद ट्विस्ट एंड माइंड का वो काफी कमाल का था। क्योंकि अगर हम बात करेंगे यहाँ पे ट्विस्ट एंड माइंड, इसके बाद देखिए फोर्थ राउंड की बात, Twisted Mind podium finish, Twisted Mind podium finish, Twisted Mind podium finish. तो ये चीज काफी इंपॉर्टेंट है कि ट्विस्टेड माइंड लेटर ऑन अपने गियर संभालती है। सेम दोनों दिन यही हुआ, ट्विस्टेड माइंड ने लेटर ऑन अपने गियर संभाले, पर पहले वो थोड़े पोडियम फिनिशेस की तरफ नहीं गए, पर बाद में देखिए third round podium finish, fourth round podium finish, fifth round podium finish and इसके बाद सिक्स्थ राउंड के अंदर शायद थोड़ा पीछे रह गए थे। पर आप समझो कुछ टीम्स कंसिस्टेंसी के साथ प्ले कर रही हैं, just like Twisted Mind and BRU. BRU तो एक अलग ही लेवल का डोमिनेशन शो कर रहे हैं। अगर हम थर्ड डे की तरफ थोड़ा ध्यान दें तो BRU ने करीबन करीबन पांच बूया मार लिए थे, मतलब कुछ गलतियों से कुछ बूयास निकल गए हाथ से। पर आप देखिए पहला round booyah from BRU, Falcon उनके पीछे थी। सेकंड राउंड बूया हमारा BRU का, थर्ड राउंड सेकंड पोजीशन। और ये कंपटीशन, ये पर्टिकुलर फाइट इतनी ज़्यादा इंटेंस थी, लास्ट में तीन teams one v one v one की सिचुएशन पर आ गए थे। Twisted Mind, BRU and वाग, कमाल का प्ले नजर आया हमें साइरस की तरफ से। जिस तरीके से बाइजन का यूज करा उन्होंने एंड सर्कल के अंदर, मजा आ गया देख करके। एक ट्रोगन वर्सेस बाइजन का एक एंड बैटल शोडाउन की हमें जरूरत थी, वो साफ नजर आया। एंड कई सारे लोग वेपन्स के अकॉर्डिंग भी जज करते हैं, कंपेयर करते हैं, तो आपको साफ समझ में आ गया होगा अगर बाइजन को अच्छे खासे डिस्टेंस में पीछे आके चलाया जाए तो साइरस जैसा परफॉर्मेंस आ सकता है। एंड ये चीज हमें साफ नजर आई। अगर हम बात करेंगे फोर्थ राउंड के अंदर, आप देखें BRU कमाल का डोमिनेशन कालाहरी के अंदर एंड बूया निकाला, वैग अगेन क्लोज थी। यहीं अगर हम बात करेंगे कंपटीशन काफी खास भी था, क्योंकि इसमें हमने देखा कि प्रेजेंस ऑफ माइंड और प्रिसीजन के साथ किस तरीके से प्ले करा जाता है, साथ में कैसी कैरेक्टर का यूज। काफी सारे एनालिस्ट ने आपको शायद बार बार बोल दिया होगा अभी तक तो, जो लोग रेगुलर वीडियोस डाल रहे हैं, पर मैं कास्ट कर रहा हूं तो मैं डेली वीडियोस नहीं डाल पा रहा हूं, तो ये तो साफ कहूंगा कैसी कैरेक्टर बहुत ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है। एंड अगर आप इस टाइम पे ओलिविया जैसे कैरेक्टर्स भी यूज़ करते हैं, जिसको मैं डिस्कस भी कर रहा था कुछ टाइम पहले कि ओलिविया का भी यूज़ बढ़ सकता है और बढ़ा भी है। इंटरनेशनल स्टेज पर टीम्स ओलिविया यूज़ करें ताकि एचपी शेयर करी जाए। एंड इस पर्टिकुलर गेम के अंदर तो कालाहारी के अंदर जिस तरीके से वसाना बार बार बचे थे, बहुत बेयरली, बहुत मिनिमम मार्जिन से वसाना बच जाए थे जस्ट because of उनके टीममेट ने कैसी लगा रखी थी साथ में, उनके साथ कैसी की स्ट्रिंग अटैच थी। पर बहुत अच्छा कंपटीशन था। वैग ट्विस्टेड माइंड अगेन यहाँ पर नजर आई हमें। एंड देखिए वियतनामी रीजन बिल्कुल पीछा नहीं छोड़ रहा है थाईलैंड का, और वीक टू में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी कई सारी टीम्स को इसकी वजह से। वहीं अगर हम बात करेंगे राउंड फाइव वो हमारे डे थ्री का, तो डे थ्री अभी हाल ही में तो मुझे ज़्यादा अच्छे से याद है। तो ट्विस्टेड माइंड ने कमाल का गेम पुट करा था हमारे फिफ्थ राउंड के अंदर नेक्स्ट के अंदर। एंड अगर हम बात करें क्लोज मार्जिन था, बी आर उनके पीछे थी, पेन आ गई थी। और लास्ट राउंड के अंदर एक उम्मीद करी जा रही थी कि ब्राजील रीजन कम से कम एक डी में एक बुया तो मारे, एक बुया की तरफ तो जाए, पर वो बुया भी नहीं आया क्योंकि लास्ट में बैक के साथ ये फाइट हुई थी एंड कमाल का बैटल था। बैक के जो प्लेयर थे एलन भाई, मानना पड़ेगा ये प्लेयर शॉटगन के साथ मचाते हैं, ये प्लेयर भाई यहाँ पे स्नाइपर के साथ मचाते हैं।
एक चीज तो क्लियर है, थाईलैंड या फिर कहूँ पूरा एससीए रीजन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो चुका है ऑलराउंडर प्लेयर्स के साथ। ये एक चीज़ पर डिपेंडेंट नहीं है। और इस बार जो मैं सबसे बड़ी चीज़ लैक कर रहा हूँ, देख रहा हूँ मैं, देखो मैं आपको बताना चाहूँगा, डे टू के मैचेस हुए थे और ये हमारा कालाहारी मैप था। कालाहारी मैप के बारे में बात करते हैं तो जो हमारी टीम थी, टीम के अंदर फ्लुक्सो के अंदर I think so Flux Kalahari map ये था, ये था, तो हमारा गेम होता कॉरिंथियंस ने बूया मारा था लास्ट के अंदर। पर फ्लुक्सो के अंदर आप एक चीज नोटिस करोगे तो उनके जो स्नाइपर थे M T seven I think so मुझे जहां तक नाम याद है, नैंडो बने यहाँ पे एमवीपी, पर फ्लुक्सो के 11 किल थे और 11 के 11 किसने मारे थे? इनके स्नाइपर ने। मैं एक चीज साफ देख पा रहा हूं फ्री फायर वर्ल्ड सीरीज के अंदर कि जितना भी ब्राजीलियन रीजन, लैटम रीजन या फिर अगर हम बात करेंगे हमारा एमईए रीजन या फिर जो भी बाकी सारी कंट्रीज हैं, वो ज़्यादा ही रोल्स पे स्पेसिफिक है। और मैं यहाँ देख रहा हूँ एससीए की तरफ तो ऑलराउंडर रोल पे वो खेलते हैं, चाहे उनका रोल कुछ भी, उनके हाथ में अगर वेपन चढ़ गया अच्छा खासा, अच्छे खासे कैलिबर रेट ऑफ फायर का, तो हम फोड़ेंगे। तो ये चीज़ साफ नजर आई। फ्लुक्सो के एम टी सेवन का कमाल का प्ले था। मैं कुछ क्लिप्स भी आपकी स्क्रीन पे शेयर कर रहा हूँ बार बार। वो जिस तरीके से उन्होंने ट्रिपल ए को वाइप आउट करा था वो मिरेकल था, क्योंकि एक ऐसी फाइट जिसमें थ्री we four हो चुका, उसके बाद ऊपर पूरा मंजर पलट दे रहे हैं, उसके बाद मल्टीपल टाइम उन्होंने अपनी टीम को असिस्ट दिया। ये मानना पड़ेगा कि भाई ऐसा भी होता है। और उसके बाद तो भाई यहाँ पे ट्रिपल ए ने अगले मैच में आकर के बदला ले लिया था, बूया कर दिया था। पर अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे डे टू काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहा। वैग अगेन अपना प्ले करते हुए नजर आई और वैग ने अपना डोमिनेशन शो करा है। BRU पांच बुयास की तरह जाने वाली थी, पांच बुयास, छह में से पांच बुयास उनके लगभग क्लोज आ चुके थे, बस चूक गए थोड़े थोड़े दूरी से। तो आप समझिए डे थ्री तो कुछ इस तरीके से डोमिनेट करा BRU ने अलग लेवल पर। Within a single day 136 point, it's not a joke. Within a single day 100 plus, दोनों डे उनके 100 प्लस स्कोर गया। शायद ही कोई दूसरी टीम होगी आर्टिस्ट माइंड के छोड़ करके, वो भी थाईलैंड से आती है। और हाँ, मैं एक चीज और बताना चाहूंगा, ओसाना का इंटरव्यू हुआ था तो उनसे पूछा गया कि आपको क्या लगता है कि यहाँ पे आने के बाद कोई दूसरी टीम कौन सी हो सकती है जो यहाँ पे आपके हाथ से ट्रॉफी छीन सकती है। उन्होंने साफ बोला कोई दूसरी थाईलैंड की ही टीम होगी। इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस है उनको थाईलैंड की टीम से। आ, ये देखिए, इसे कहते हैं ना इंटरनल कंपटीशन, फिर डोमेस्टिक कंपटीशन बहुत ज्यादा टफ है। तो आपके वहां से टीम्स भैया यहाँ पे निकलेंगी, सितारे निकलेंगे। और वही चीज हुआ। वियतनाम को बहुत अच्छा एससीए जो अभी हाल फिलहाल में ये जो एससीए कप्स हो रहे हैं, सारी चीजें हो रही हैं, इसमें वियतनाम को इतना अच्छा प्रैक्टिस मिला कि मैं देख रहा हूँ दो साल पुरानी वियतनाम की टीम्स और आज की वियतनामी टीम्स में धरती आसमान का अंतर है। यही चीज एक रीजन अगर मजबूत बनता है ना तो पूरी पूरी सबकी टीम्स को बेनिफिट मिलता है। अब कल को अगर हमारे वहां से अगर फॉरेन एग्जाम्पल साउथ अगर इंडिया ना होकर के अगर कल को साउथ एशिया कप हो जिसमें इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान के लिए, यहाँ देखो ना कितना नेक चोकिंग कंपटीशन होगा और उसके बाद जो यहाँ से टीम्स निकल के आएगी वो नेक्स्ट लेवल कंपटीशन देंगी। सेम गोज टू एससीए, वो इस तरीके से रीजन क्रिएट कर रहे हैं कि भैया यहाँ पे एक नेक चोकिंग कंपटीशन होगा। ट्विस्टेड माइंड के बारे में अगर हम बात करेंगे तो कमाल की टीम भाई, इनकी टीम में नेमलेस एंड डायमंड की जोड़ी ने कमाल करा और सेमिंग की स्नाइपिंग थी। वहीं अगर हम बात करेंगे फ्लुक्सो की तरफ से, मैं एम टी सेवन की अगेन तारीफ करूंगा, कमाल के प्लेयर है भाई, क्लच आउट मोमेंट्स कर रहे थे और हमने तो लॉन्चर प्ले बहुत ज़्यादा देखा। मैं इस बार तो ये कहूँगा guys, Free Fire World Series में सबसे ज़्यादा जो एमवीपीज रहे हैं वो रहे हैं उनके नीड्स के साथ। अगर आप देखो तो एक नीडिंग का मेटा नया क्रिएट हो चुका है, teams are prepare to do nading and वो कर रही हैं। आप देखो most of the kills, most of the MVPs उनकी नीडिंग की वजह से निकल के आ रहे हैं। स्नाइपिंग सेकेंडरी चॉइस तो है पर नीडिंग सब कर रहे हैं। और बीस्टन पेट, अगर आपने अल्वीरो नहीं भी ले रखा है, आप तीन ग्रेनेड नहीं करना चाहते, जो लोग आजकल नहीं करते हैं, मैं भी नहीं करता हूं, कोई और भी नहीं करता, जो डेडिकेटेड नेडर है मेरे जैसे भाई बीस्टन उठाते हैं। मैं तो पिछले दो तीन साल से यही कर रहा हूं, बीस्टन उठाता हूं, नेड मारता हूं अच्छे खासे डिस्टेंस में, तो बीस्टन ले लेते पेट। कई सारे लोग डेनाकुलर वाला पेट ले रहे हैं, कई लोग ड्रेकी ले रहे हैं, हर कोई अपनी अपनी चॉइस लेकर आ रहा है पेट्स के अंदर। पर ये चीज़ तो साफ क्लियर है कि इस बार कंपटीशन काफ़ी नेक चोकिंग होने वाला है। इसके बाद पेन पीछे चल रही है थोड़ा सा एंड बिगेट्रॉन, इस टीम से काफ़ी ज़्यादा उम्मीद थी। कई लोग कह रहे थे कि भाई यहाँ पे BRU किलर, पर देखिए इंटरनेशनल सर्किट में जब आप खेलते हैं तो BRU किलर आप अपने एक रीजन, एक एससीए रीजन के अंदर आप BRU किलर बन सकते हैं, बट इंटरनेशनल स्टेज पर जिस टेरिटरी में आप कदम रख रहे हैं वहाँ पर दूसरी टीम्स होंगी। हमने ये चीज़ नोटिस भी करी कि बिगेट्रॉन को कई बार ड्रॉप क्लैशेस का सामना करना पड़ा मल्टीपल मैचेस के अंदर। ये चीज़ें थोड़ी सी उनके लिए फेवर नहीं करी, उनको बैकफायर करी, ये चीज़ें कवर अप करनी चाहिए। इवन स्पोर्ट्स काफ़ी अच्छा प्ले था और मैं जहां तक देख रहा हूं टॉप ट्वेल्व के अंदर हमारी इंडोनेशिया की टीम्स और वियतनाम, मतलब इंडोनेशिया की एक टीम को छोड़ के बाकी सारी टीम्स नजर आ रही हैं एंड साथ में वियतनाम की टीम्स नजर आ रही है, हुआ स्पोर्ट्स भी काफ़ी अच्छा प्ले कर रही है और हमारी स्पेशली ब्राजीलियन टीम्स नजर आ रही है। पर जो हमारा लेटम रीजन से जितनी भी टीम्स आई हैं वो थोड़ा बाहर है इस रेस से, तो अभी इनको जल्दी से जल्दी लेटम रीजन को तो कुछ ना कुछ नया करना पड़ेगा। मिडिल ईस्ट से आने वाली वास्क थोड़ा पीछे चल रही है, थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड हूँ इस चीज़ को लेकर के। पर ये है हमारा अभी तक का वीक वन और वीक टू काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि काफी इंटरेस्टिंग मैचेस स्टार्ट होने वाले हैं। मुझे ऐसा देखो गाइस, मैंने ये बात बहुत ओपनली बोलती, पहले आप मेरे स्टेटमेंट सुनो।
फ्लुक्सो थोड़ा सा लैग करा आज, बूयास की तरफ नहीं गए, थोड़ा पैसिव प्ले था और फर्स्ट डे थोड़ा सा ट्राई करना चाहते हैं कि दूसरी टीम्स क्या कर रही हैं और I think so मुझे लग रहा है वीक टू से शायद हमें फ्लुक्सो का एक असली रंग नजर आएगा। कुछ ना कुछ ये हाइड कर रहे हैं मामा जी, मुझे ऐसी पता नहीं गट फीलिंग आ रही है कि फ्लुक्सो तो कुछ ना कुछ तो हाइड कर रही है।
मैंने ये बात बोल चुका हूं कि मुझे ऐसा फीलिंग आ रहा है, मेरा ऐसा गट फीलिंग है कि फ्लुक्सो कुछ तो हाइड कर रही है, वो सेलिब्रेट भी नहीं कर रहे हैं। अगर आप बहुत बार नोटिस करोगे फ्लुक्सो बूया मारा और वो एकदम शांत हो गए, उनका अच्छा गेम किया, वो शांत हो गए। They are not celebrating, they are not hyping it. तो मुझे लग रहा है वो कुछ तो छुपा रहे हैं जो शायद हमें ग्रैंड फाइनल या फिर पॉइंट रश में नजर आ सकता है। अभी तो यही मामला तो यही होगा फ्लुक्सो के लिए भी कि भैया देखो टॉप ट्वेल्व में बने रहना है, यहाँ तो मतलब नहीं रखता। पर मैं ये चीज बहुत गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, फ्लुक्सो हमें सरप्राइज कर सकती है, ऐसा मुझे लगता है, ऐसी मेरी गट फीलिंग है।
अब I don't know उसके बाद क्या होगा, अब ये आने वाला समय बताएगा, पर मैं तो ये प्रीवियसली एक छोटा सा प्रेडिक्शन कर रहा हूँ अपनी तरफ से। बाकी अपने थॉट्स गाइस अपनी तरफ से आप बिल्कुल चैट में दीजिए, आपको क्या लगता है कि कौन से टीम्स, कौन सा रीजन काफ़ी स्ट्रॉन्ग पड़ेगा, कौन से मैप मतलब कौन से हमारे यहाँ पे प्लेसमेंट चेंजेस हो सकते हैं, क्या इवोस डिवाइन टॉप ट्वेल्व में आएगी, क्योंकि एक वर्ल्ड क्लास टीम क्वालिफाई ना कर पाए, ये मेरे लिए बड़ा शौक होगा। तो आपके थॉट्स कमेंट कीजिए। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आ, जैसे ही हमारे मतलब ये वीक टू ओवर होगा उसके बाद हम दूसरी वीडियो पे बना देंगे। थोड़ा टाइम लगेगा, पर I am really sorry थोड़ा टाइम लग रहा है क्योंकि तुम्हारा भाई कास्टिंग कर रहा है यार, और अगर तुम्हारा भाई कास्टिंग कर रहा है तो मेरा ज़्यादा फोकस वहाँ है, बिल्कुल टायर्ड हो जाता हूँ, उसके बाद वीडियोज़ बनाने का टाइम नहीं मिलता है।